C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षा साथ की विज्ञान की पाठे पुस्तक। प्रस्तुत है इस पुस्तक का पाठ पंद्र है शीर्षक प्रकाश। प्रिष्ट 184। आपने पतली जिर्री अत्वा छिद्र से सूरे के प्रकाश के किरन पुंज को कमरे में प्रवेश करते हुए जाना होगा। स्कूटर, कार तथा रेलगाडी के इंजनों के अग्रिदीपों यानी हेडलेंब से आते प्रकाश के किरन पुंजों को भी आपने अवश्य महसूस किया होगा। जैसा की चित्र 15.1 भाग A में दिया गया है। इसी प्रकार टॉर्च से भी प्रकाश के किरन पुंजों को जाना जा सकता है। संभवता आप में से कुछ ने लाइट हाउस या विमान पत्तन यानी एपोर्ट के टावर की सर्च लाइट के किरन पुंजों को भी जाना होगा। जैसा की चित्र 15.1 भाग B में दिया गया है। ये अनभव क्या संकेत करते हैं। यहाँ पृष्ट 184 पर दो चित्र दिये गये हैं। भाग A और भाग B भाग A में रेल इंजन का अगर दीब दिया गया है। और भागबी में लाइट हाउस का चित्र दिया गया है। ये चित्र 15.1 जिसमें प्रकाश के किर्ण पुंज को दिया गया है। सीधे पाइप से और फिर मुड़े हुए पाइप से जाना था। जैसा कि चित्र 15.2 में दिया हुआ है। बूज हो मुड़े हुए पाइप से मुम्बत्ती की लौ को क्यों नहीं जान पाया था। ये क्रिया कलाप बताता है कि प्रकाश सरल रेखा में गमन करता है। हम प्रकाश के पत को कैसे परिवर्थित कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं कि जब प्रकाश किसी पॉलिश किये हुए या चमकदार प्रिष्ठ यानि सतह पर पड़ता है तो क्या होता है। प्रिष्ठ एक सो पिच्चासी यहां प्रिष्ठ एक सो पिच्चासी पर चित्र पंद्रह दशमलव दो दिया गया है। इसे दो भागों A और B में विभाजित किया गया है। ये चित्र एक मुम्बत्ती की ओर A, C थे तथा B मुडे हुए पाइप से क्रिया कलाप को करते हुए दिया गया है। पंद्रह दशमलव दो प्रकाश का परावर्तन प्रकाश की दिशा को परिवर्तित करने की एक विधी ये है कि इसे किसी चमकदार प्रिष्ट पर डाला जाए। क्या आपने कभी जल में पेड़ों अथवा इमारतों का परावर्तन पाया है? जैसा कि चित्र 15.3 में दिया गया है. यहां प्रिष्ट 185 पर चित्र 15.3 दिया गया है. इसमें जल में वस्तूओं का परावर्तन होता दिया गया है. कोई भी पॉलिश किया हुआ अथवा चमकदार प्रिष्ठ दर्पन की भाती कारिक कर सकता है. जब प्रकाश किसी दर्पन पर पढ़ता है, तो क्या होता है? आपका ख्षा 6 में पढ़ चुके हैं कि दर्पन अपने उपर पढ़ने वाले प्रकाश की दिशा को बदल देता है. दर्पन द्वारा प्रकाश की दिशा का ये परिवर्तन, प्रकाश का परावर्तन कहलाता है. क्या आपको वहक्रिया कलाप याद है जिसमें आपने एक टॉर्च के प्रकाश को दरपन द्वारा परावर्दित कराया था? पहेली को पंच तंत्र की शेर तथा खरगोष की कहानी याद आ रही है जिसमें खरगोष ने शेर को पानी में उसका परावर्तन बता कर मूर्क बनाया था जैसा की चित्र 15.4 में दिया गया है यहाँ प्रिष्ट 185 पर चित्र 15.4 में कुएं के पानी द्वारा परावर्तन दिया गया है प्रिष्ट 186 आईए उसी से मिलता जुलता एक क्रिया कलाब करें क्रिया कलाब 15.1 एक टॉर्च लीजिए इसके काच को चित्र 15.5 में बताय अनुसार काले रंग के चार्ट पेपर के टुकडे से ढखिये जिसमें तीन पतली जिर्रियां यानी स्लिट बनी हूँ लकडी की किसी चिकने बोड पर एक अन्य चार्ट पेपर की एक शीट फैलाईए चार्ट पेपर पर समतल दर्पन की एक पटी उर्धवाधर स्थिती में रखिये जैसा की चित्र 15.5 में दिया गया है अब टॉर्च की जिर्रियों से निकलने वाले प्रकाश किरन पुंज को दर्पन पर डालिये टॉर्च को इस प्रकार समायोजित कीजिए कि इसका प्रकाश बोर्ड पर लगे चार्ट पेपर के अनुदिश बताई दे कि इसका प्रकाश बोर्ड पर लगे चार्ट पेपर के अनुदिश पता लगे अब इसकी स्थिती को इस प्रकार समायोजित कीजिए कि टॉर्च का प्रकाष समतल दर्पण पर एक कूण बनाते हुए टकराए जैसा कि चित्र 15.5 में दिया गया है यहाँ प्रिष्ट 186 पर 14.5 दिया गया है इसमें एक समतल दर्पण से प्रकाष का परावरतन बताया गया है क्या दर्पण अपनी उपर पढ़ने वाले प्रकाश की दिशा परिवर्तित कर देता है? अब टॉर्च को थोड़ा सा इधर उधर इस प्रकार हटाईए कि दर्पण पर प्रकाश पढ़ता रहे क्या आप परावर्तित प्रकाश के दिशा में कोई परिवर्तन पाते हैं? परावर्तित प्रकाश के दिशा के अनुधिश दरपण में महसूस कीजिए क्या दरपण में आपको टॉर्च पर लगी जिर्यां समझ में आती हैं? ये जिर्यों का प्रतिविम्ब है पहली जानना चाहती है कि हमें वस्तुएं कैसे दिखाई देती हैं बूजो का विचार है कि वस्तुएं तभी दिखाई देती हैं जब प्रकाश उनसे परावर्तित होकर हमारी आँखों तक पहुंचे क्या आप उससे सहमत है? ये क्रिया कलाब बताता है कि प्रकाश समतल दर्पण से किस प्रकार परावर्तित होता है आईए दर्पणों में बनने वाले प्रतिबिंबों से खेलें तथा उनकी विशे में कुछ और अधिक जानकारी प्राप्त करें क्रिया कलाब 15.2 यहां प्रिष्ट 186 पर क्रिया कलाब 15.2 में एक चेतावनी दी गई है जलती हुई मुम्बत्ती का उप्योग करते समय सावधानी बरतें इस क्रिया कलाब को यदि अपने अध्यापक या घर के किसी बड़े सदस्य की उपस्थिती में करें तो अच्छा है एक समतल दर्पन के सामने एक जलती हुई मुम्बत्ती रखिए मुम्बत्ती की लओ को दर्पन में समझने का प्रयत्न कीजिए ऐसा प्रतीत होता है जैसे की इसी प्रकार की एक मुम्बत्ती दर्पन के पीछे रखी हो जो मुम्बत्ती दर्पण के पीछे रखी प्रतीत होती है, दर्पण द्वारा बनाया गाया मुम्बत्ती का प्रतिबिंब है, जैसा कि चित्र 15.6 में दिया गया है, यहां मुम्बत्ती किसी बिंब यानी वस्तु का उधारण है अब मुम्बत्ती को दर्पण के सामने विभिन स्थितियों में रखे प्रत्यक अवस्था में प्रतिबिंब को समझे क्या प्रत्यक दशा में प्रतिबिंब सीधा है क्या प्रतिबिंब की लौ, बिंब की लौ की भाती मुंबत्ती के उपरी सिरे पर समझ में आ रही है इस प्रकार के प्रतिबिंब को सीधा प्रतिबिंब कहते हैं समतल दरपन द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब दरपन में सीधा तथा बिंब के समान आमाप यानी साईज का जान पड़ता है प्रिष्ट 187 यहां प्रिष्ट 187 पर चित्र 15.6 दिया गया है इस चित्र में समतल दरपण में मुम्बत्ती का प्रितिबिम्ब दिया गया है बूजों ने अपनी नोटबुक में लिखा क्या ये आश्चर रजनक नहीं है कि दरपण चाहे छोटा हो या बड़ा मेरा प्रितिबिम्ब मेरे साइज के समान ही बनता है अब दरपण के पीछे एक परदा उर्धवाधर रखिए परदे पर मुम्बत्ती का प्रतिबिम्ब प्राप्त करने का प्रयत्न कीजिए क्या आप परदे पर प्रतिबिम्ब प्राप्त कर पाते हैं? अब परदे को दरपण के सामने रखिए, क्या अब आप परदे पर प्रतिबिम्ब प्राप्त कर पाते हैं? आप समझेंगे कि किसी भी स्थिती में मुम्बत्ती का प्रतिबिम्ब परदे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता। दरपण से प्रतिबिम्ब की दूरी कितनी है? विदि चेस पोर्ड उपलब्ध ना हो तो एक चार्ट पेपर पर समान साइज के 64 वर्ग बनाईए। पेपर के मध्य में एक मोटी रेखा कीचिए। इस रेखा पर एक समतल दरपण को उर्ध्वादर रखिए। दरपण के सामने तीसरे वर्ग की सीमा पर कोई छोटी वस्तू जैसे पेंसिल शापनर रखिए। जैसा की चित्र 15.7 में किया गया है। दरपण में इसके प्रतिबिम्ब के स्थिती नोट कीजिए. अब वस्तु को चौथे वर्ग की सीमा पर रखे. फिर से दरपण में प्रतिबिम्ब के स्थिती नोट कीजिए. क्या आप दरपण से प्रतिबिम्ब की दूरी तथा दरपण के सामने रखे बिम्ब की दूरी में क प्रतिबिम्ब के स्थिती निर्धारन करना बताया गया है। आप जानेंगे कि प्रतिबिम्ब दर्पन से उसके पीछे उतनी ही दूरी पर होता है जितनी की दर्पन से बिम्ब की दूरी होती है। अब इसकी पुष्टी, चार्ट पेपर या चेस बोर्ट पर बिम्ब को किसी भी स्थान पर रख कर कीजिए पहली ने अपनी नोटबुक में लिखा समतल दरपण में प्रतिबिम्ब दरपण के पीछे बनता है ये सीधा होता है, बिम्ब के साइज के समान होता है तथा दरपण से प्रतिबिम्ब की दूरी दरपण के सामने बिम्ब की दूरी के बराबर होती है जब आप समतल दरपण में अपना प्रतिबिम्ब पाते हैं, तो क्या ये ठीक आपके ही जैसा होता है क्या कभी आपने ध्यान दिया है कि आप तथा दरपण में आपके प्रतिबिम्ब में एक रोचक अंतर है आईए इसे ग्यात करें प्रिष्ट 188 क्रिया कलाप 15.4 यहां प्रिष्ट 188 पर चित्र 15.8 दिया गया है इस चित्र में प्रतिबिम्ब में दक्षण हाथ वाम प्रतीत होता है एक समतल दरपण के सामने खड़े होकर अपने प्रतिबिम्ब को जानिए अपने दक्षण यानि दाहिने हाथ को उपर उठाईए आपका प्रतिबिम्ब अपना कौन सा हाथ उपर उठाता है जैसा कि चित्र 15.8 में दिया गया है अब अपने वाम यानि बाय कान को सपर्ष कीचिए आपके पृतिबिंब में हाथ आपके किस कान को सपर्ष करता है ध्यान पूर्वक समझे आप जानेंगे कि पृतिबिंब में दक्षन वाम जान पड़ता है तथा वाम दक्षन जान पड़ता है बूजों ने सडक पर एक रोगी वाहन यानी आम्बुलेंस को पाया उसे आश्चर्य हुआ कि इसके आगे की और शब्द आम्बुलेंस विचित्र प्रकार से लिखा था ध्यान दीजिए कि केवल पार्श्व यानी साइड में ही ये अदला बदली हुई है प्रतिबिम्ब उल्टा यानी उपर का भाग नीचे नहीं होता अब एक कागस के टुकडे पर अपना नाम लिखिए तथा इसे समतल दरपण के सामने पकड़ कर रखिए ये दरपण में कैसा लगता है क्या अब आप समझ सकते हैं कि रोगी वाहनों पर शब्द आम्बिलेंस को चित्र 15.9 की भाती क्यों लिखा जाता है जब रोगी वाहन के आगे जाने वाले वाहनों के चालक अपने पश्च द्रिश्च दरपण यानी पीछे का द्रिश्च दिखाने वाले दरपण में पढ़ते हैं तो वे रोगी वाहन पर लिखे अम्बिलेंस को स्पष्ट पढ़ सकते हैं और उसे आगे जाने के लिए रास्ता दे देते हैं हम में से प्रतेक का ये कर्तव्य है कि रोगी वाहन का रास्ता रोग के बिना उसे आगे जाने दें। आपने समझा होगा कि स्कूटर या कार के पार्श्व दरपण में सभी वस्तूं के प्रतविंब स्वैम वस्तूं से छोटे लगते हैं। क्या आपने कभी सूचा है कि ऐसा क्यूं होता है? यहां प्रिष्ट 188 पर चित्र 15.9 दिया हुआ है। इस चित्र में एक रोगी वाहन का चित्र दिया गया है जिस पर एक आलग अंदाज से आम्बुलेंस लिखा हुआ है। प्रिष्ट 189 पंदरह दशमलव चार गोली दरपणों से खेल। पहेली तथा बुजो साइकाल भोजन करने के लिए प्रतीक्षा कर रहे थे। बुजो ने स्टेनलेस स्पात की एक प्लेट उठाई और उसमें अपना प्रतिबिम्ब जाना। अरे ये प्लेट तो समतल दरपण की भातिकारे करती है। मेरा प्रतिबिम्ब सीधा तथा समान साइस का है। पहेली ने अपना प्रतिबिम्ब स्पात की चम्मच के बाहरी अर्थात पीछे वाले प्रिष्च का उप्योग करके जाना। पहेली ने कहा, बुझो, इधर देखो, मैं भी अपना सीधा प्रतिबिम्ब जान पा रही हूँ। यद्यपी ये साइस में छोटा है, ये चम्मच भी एक प्रकार के दरपण की भातिकारे करती है। आप भी चम्मच या कोई भी वक्रित चमकदार प्रिष्च का उप्योग अपना प्रतिबिम्ब जानने के लिए कर सकते हैं। क्रिया कलाप 15.5 स्टेनलेस इस पात की एक चम्मच लीजिए। चम्मच के बाहरी प्रिष्च को अपने चहरे के पास लाईए, तथा इसमें जानिये। तथा इसे समझ ये, क्या आप इसमें अपना प्रतिबिम्ब जान पाते हैं। जैसा की चित्र 15.10 में दिया गया है। आपने जैसा प्रतिबिम्ब समतल दरपण में जाना था। क्या ये प्रतिबिम्ब उससे भिन है? क्या ये प्रतिबिम्ब सीधा है? क्या इसका साइज बिम्ब के साइज के समान है, अत्वा छोटा है या बड़ा है? यहां प्रिष्ठ 189 पर चित्र 15.10 दिया गया है। इसमें चम्मच के बाहरी प्रिष्ठ द्वारा बना प्रतिबिम्ब बताया गया है। अब चम्मच की भीतरी प्रिष्ठ का उप्योग करके अपना प्रतिबिम्ब जानिए। हो सकता है इस बार आपको अपना प्रतिबिम्ब सीधा तथा बड़ा मालूम हो। यदि आप अपने चहरे से चम्मच की दूरी बढ़ाएं, तो संभव है कि आप अपना उल्टा प्रतिबिम्ब जान पाएं। जैसा की चित्र 15.11 में दिया गया है। अपने चहरे के स्थान पर आप अपने पैन अत्वा पैंसिल के प्रतिबिम्ब की भी तुलना कर सकते हैं। यदि किसी गोली दर्पन का परावर्तक प्रिष्ट अवतल है तो इसे अवतल दर्पन कहते हैं यदि परावर्तक प्रिष्ट उत्तल है तो इसे उत्तल दर्पन कहते हैं जैसा की चित्र 15.1-2 में दिया गया है चम्मच का भीतरी प्रिष्ट अवतल दर्पण की भाती कारे करता है जबकी इसका बाहरी प्रिष्ट उत्तल दर्पण की भाती कारे करता है यहां प्रिष्ट 189 पर चित्र 15.12 भाग A में अवतल तथा भाग B में उत्तल दर्पण दिये गए है इन अलग-अलग दर्पणों का परावर्तक प्रिष्ठ अंकित किया गया है प्रिष्ठ एक सो नब्बे अवदल तथा उत्तल दर्पणों को गोलिये दर्पण क्यों कहते हैं? रबड की एक गेंद लीजिये तथा इसके एक भाग को चाकू अत्वा आरी से काटिये जैसा की चित्र 15.13 भाग 1 में दिया गया है सावधान गेंद काटने के लिए किसी अपने से बड़े व्यक्ति की सहायता लीजिये कटी हुई गेंद का भीतरी प्रिष्ठ अवदल तथा बाहरी प्रिष्ठ उत्तल कहलाता है जैसा की चित्र 15.13 भाग B में दिया गया है यहां प्रिष्ठ 190 पर चित्र 15.13 दिया गया है यह चित्र गोलिय दरपन गोले का एक भाग है इसे दो भागों A और B में विभाजित किया गया है A में अवतल प्रिष्ठ और B में उत्तल प्रिष्ठ को दिया गया है हम जानते हैं कि किसी बिंब का समतल दरपन द्वारा बना प्रतिबिंब परदे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता आईए जाने कि क्या ये अवतल दरपन द्वारा बने प्रतिबिंबों के लिए भी सही है क्रिया कलाप 15.6 यहां प्रिष्ट 190 पर क्रिया कलाप 15.6 में एक चेतावनी दी गई है चेतावनी में लिखा है क्रिया कलाप 15.6 सूर के प्रकाश में किया जाना है सावधान कभी भी सूर को या इसके प्रतविंब को सीधे मत जानिये क्योंकि इससे आपकी आँख खराब हो सकती है आप सूर के प्रतिबिम्ब को किसी परदे या दिवार पर बना कर जान सकते हैं अब एक अवतल दरपन लीजिए इसके परावर्तक प्रिष्ठ को सूर की ओर रख कर पकड़िए दरपन से परावर्तित प्रकाश को एक कागज की शीट पर प्राप्त करने का प्रयत्न कीजिए कागज की शीट को तब तक आगे पीछे यानि समायोजित कीजिए जब तक कि आपको एक तीक्ष्ण यानि सपष्ट चमकदार बिंदू प्राप्त ना हो जाए जैसा की चित्र 15.14 में दिया गया है यहां प्रिष्ठ 190 पर चित्र 15.14 दिया गया है इसमें अवतल दरपन सूर का वास्तविक प्रतविंब बनाता है ये क्रिया कलाप करते हुए दिया गया है दरपन तथा कागज की शीट को कुछ मिनट के लिए स्थिर रखिए क्या कागज जलना प्रारंभ कर देता है ये चमकदार बिंदू वास्तव में सूरे का प्रतिबिंब है ध्यान दीजिए ये प्रतिबिंब परदे यानि कागज की शीट पर बन रहा है परदे पर बनने वाले प्रतिबिंब को वास्तविक प्रतिबिंब कहते हैं स्मर्ण कीजिए कि क्रिया कलाब 15.2 में समतल दरपन द्वारा बने मुम्बत्ती की लौके प्रतिबिम्ब को परदे पर प्राप्त नहीं किया जा सका था इस प्रकार के प्रतिबिम्ब को आभासी प्रतिबिम्ब कहते हैं आईए अब अवदल दर्पन द्वारा बने मुम्बत्ती की लौके प्रतिबिम्ब को परदे पर प्राप्त करने का प्रयत्न करें क्रिया कलाप 15.7 अवदल दर्पन को चित्र 15.15 में बताये गए अनुसार मेज पर रखे किसी स्टैंट यानि कोई प्रबंध जो दर्पन को स्थिर रख सके का उप्योग किया जा सकता है पर लगाईए गत्ते की किसी शीट लगभग 15 सेंटिमीटर गुणा 10 सेंटिमीटर पर एक सफेद कागस चिपकाईए यह एक परदे का कार्य करेगी मेज पर एक जलती हुई मुम्बत्ती दर्पन से लगभग 50 सेंटिमीटर की दूरी पर रखे प्रिष्ट 191 परदे पर मुम्बत्ती की लौका प्रतिबिम्ब प्राप्त करने का प्रयत्न कीजिए इसके लिए परदे को दर्पन की ओर अथवा दर्पन से दूर उस समय तक सरकाईए जब तक की लौका तीक्ष्ण प्रतिबिम्ब प्राप्त न हो जाए ध्यान रखे कि मुम्बत्ती से दर्पन पर पढ़ने वाले प्रकाश को परदा बाधा ना पहुँचाए क्या ये प्रतिबिम्ब वास्तविक है या आभासी है क्या इसका साइज लौज इतना ही है अब मुम्बत्ती को दर्पन की योड लाईए तथा इसे इससे अलग-अलग दूरियों पर रखे प्रतिएक अवस्था में परदे पर प्रतिबिम्ब प्राप्त करने का प्रयतन कीजी अपने प्रेक्षणों को सारणी 15.1 में अंकित कीजी जब मुम्बत्ती दर्पन के अत्यांत निकट है क्या तब भी प्रतिबिम्ब को परदे पर प्राप्त कर पाना संभव है इसे चित्र 15.1.6 में बताया गया है प्रिष्ट 191 पर चित्र 15.15 वचित्र 15.16 दिये गए हैं चित्र 15.15 में दो भाग हैं इसमें अवतल दर्पन द्वारा बने वास्तविक प्रतिबिम्ब दिये गए हैं जबकि चित्र 15.16 में अवतल दर्पन द्वारा बना आभासी प्रतिबिम्ब दिया गया है यहां इस प्रिष्ट पर सारणी 15.1 दी गई है जिसमें किसी अवतल दर्पन द्वारा बिम्ब की विभिन स्थितियों के लिए बने प्रतिबिम्ब के बारे में आपको लिखना है इस सारनी को चार भागों में विभाजित किया गया है पहला भाग है बिम्ब की दर्पन से दूरी दूसरा भाग है प्रतिबिम्ब की प्रकृती बिम्ब से छोटा या बड़ा फिर प्रतिबिम्ब की प्रकृती उल्टा या सीधा और आखिर में प्रतिबिम्ब की प्रकृती वास्तविक या आभासी बिम्ब की दरपन से दूरियां दी गई हैं ये दूरियां हैं 50 cm, 40 cm, 30 cm, 20 cm, 10 cm और 5 cm. आपको इस क्रिया कलाप को करने के बाद इस सारनी को भरना है. प्रिष्ट 192 हम जानते हैं कि अवतल दरपन द्वारा बना प्रतिबिम्ब साइस में बिम्ब से छोटा या बड़ा हो सकता है. प्रतिबिम्ब वास्तिवेक अत्वा आभाजी भी हो सकता है. अवतल दरपनों का उप्योग अनेक प्रयोजनों के लिए किया जाता है. संभवतह आपने डॉक्टरों को आँख, कान, नाँख तथा गले का निरीक्षण करते समय अवतल दरपन का उप्योग करते हुए पाया होगा. दंत विशेश अग्यों द्वारा अवतल दरपन का उप्योग दांतों का बड़ा प्रतिबिम्ब जानने के लिए किया जाता है, जैसा की चित्र 15.17 में दिया गया है. यहां प्रिष्ट 192 पर चित्र 15.17 दिया गया है. इस चित्र में दंत चिकेट सक मरीश के दांतों का अवलोकन कर रही हैं. तौर्च, कारूं तथा स्कूटरों के अग्र दीप में परावर्तन प्रिष्ट की आकरती भी अवतल हैं, जैसा की चित्र 15.18 में दिया गया है. यहां प्रिष्ट 192 पर चित्र 15.18 दिया गया है. इसमें टौर्च का परावर्तक बताया गया है. बूजू ने अपनी नई साइकल की घंटी के चमकदार प्रिष्ट में अपना प्रतिबिंब जाना. उसने जाना कि उसका प्रतिबिंब सीधा तथा साइज में छोटा है. उसे उत्सुकता है कि क्या घंटी भी एक प्रकार का गोलिय दर्पन है? क्या आप पहचान सकते हैं क कि ये किस प्रकार का दर्पन है? ध्यान दीजिए कि घंटी का परावर्तक प्रिष्ट उत्तल है. क्रिया कलाप 15.6 को अब अवदल दर्पन के स्थान पर उत्तल दर्पन लेकर दोहराई के जैसा कि चित्र 15.19 में किया गया है. अपने प्रेक्षणों को क्रिया कलाप 15.7 की भाती सारणी में अंकित कीजिए. यहाँ प्रिष्ट 192 पर चित्र 15.19 दिया गया है. इसमें उत्तल दर्पन द्वारा बनाया गया प्रितिबिम्ब दिया गया है। क्या आप उत्तल दर्पन द्वारा बिम्ब की किसी भी दूरी के लिए वास्तिविक प्रितिबिम्ब प्राप्त कर पाते हैं। क्या आप बिम्ब से बड़े साइज का प्रतिबिम्ब प्राप्त कर सकती हैं? क्या अब आप वाहनों के पार्ष्वि दर्पणों यानि साइड मिरर में उप्योग किये जाने वाले दर्पणों को पहचान सकती हैं? ये उत्तल दरपण हैं। उत्तल दरपण अधिक शेत्र के द्रिश्य का प्रतिभिंब बना सकती हैं। अतह ये चालकों को पीछे के अपेक्षा क्रत अधिक शेत्र के वाहनों को देखने में सहायता करती हैं। जैसा की चित्र पंद्रा दशमलव दो शूने में दिया गया प्रिष्ट 193 पर चित्र 15.20 दिया गया है। इस चित्र में उत्तल दर्पण पार्ष्व दर्पण के रूप में दिया गया है। 15.5 लेंसों द्वारा बने प्रतबिम्ब आपने आवर्धक लेंस यानी हैंड लेंस समझे होंगे। ये बहुत छोटे प्रिंट को पढ़ने के लिए उप्योग किये जाते हैं। जैसा कि चित्र 15.21 में दिया गया है। संभव तह आपने इसका उप्योग कौकरोच अथवा केंचुए के शरीर के भागों को समझने के लिए भी किया होगा। आवर्धक लेंस वास्तव में एक प्रकार का लेंस ही है। यहां प्रिष्ठ 193 पर चित्र 15.21 दिया गया है। इसमें एक आवर्धक यानी हैंड लेंस दिया गया है। लेंसों का उप्योग व्यापक रूप में चश्मों, दूर दर्शियों, यानी दूर बीनों त adopt हा सूक्ष्म दर्शियों में किया जाता है। इस सूची में लेंसों के कुछ अन्य उप्योग जोडने का प्रयत्न कीजिए। कुछ लेंस लीजिए। उन्हे स्पर्श करके महसूस कीजिए क्या आप केवल स्पर्श करके कुछ अंतर समझ पाते हैं वे lens जो किनारों की अपेकशा बीच में मोटे प्रतीत होते हैं उत्ता lens कहलाते हैं जैसा कि चित्र 15.22 भाग A में दिया गया है जो किनारों की अपेकशा बीच में पतले महसूस होते हैं, अवतल लेंस कहलाते हैं, जैसा की 15.22 भाग B चित्र में दिया गया है, ध्यान दीजिए कि लेंस पारदर्शी होते हैं, तथा इन में से प्रकाश गुजर सकता है, यहां प्रिष्ट 194 पर चित्र 15.22 भाग A और B दिये गए हैं, भाग A में उत्तल लेंस तथा भाग B में अवतल लेंस दिये गए हैं, यहां एक चेतावनी दी गई है, चेतावनी में लिखा है, लेंस से सूर को या किसी चमकीले प्रकाश को जानना खतरनाग है, आपको उत्तल लेंस से सूर के प्रकाश को अपने शरीर के किसी भाग पर फोकसित ना करने के बारे में भी सावधानी बरतनी चाहिए, आईए, लेंसों से खेलें, क्रिया कलाप 15.9, एक उत्तल लेंस अत्वा आवर्धक लेंस लीजिए, इसे सूर की किर्णों के मार्ग में रखे, चेत्र 15.23 में बताए गए अनुसार एक कागस की शीट रखे, लेंस तथा कागस के बीच की दूरी को उस समय तक समायूजित कीजिए, जब तक कि आपको कागस पर एक चमकदार बिंदु प्राप्त ना हो जाए, इस स्थिती में लेंस तथा कागस को कुछ मिनट के लिए स्थिर रखे, क्या कागस जलना प्रारंप कर देता है? प्रिष्ट 194 यहां प्रिष्ट 194 पर चित्र 15.23 दिया गया है, उत्तल लेंस द्वारा सूर का वास्तविक प्रतिबिंब इस चित्र में दिया गया है, अब उत्तल लेंस को अवतल लेंस से बदल लीजिए, क्या अब भी आपको कागस पर चमकदार बिंदु समझ में आता है? इस बार आपको चमकदार बिंदु क्यों नहीं प्राप्ट हो रहा है? हमने दरपड़ों के लिए ये समझा है कि बिंब की विभिन स्थितियों के लिए प्रतिबिंबों की प्रक्रती तथा साइज बदलते हैं, क्या ये लेंसों के लिए भी मानने है? सामानित है, उत्ता लेंस उस पर पढ़ने वाले यानि आपतित प्रकाश को अभिसरित यानि अंदर की ओर मोड़ना कर देता है। इसे अपसारी लेंस कहते हैं, जैसा कि चित्र 15.24 भाग B में बताया गया है। यहां प्रिष्ट 194 पर चित्र 15.24 भाग A और B दिये गए हैं। इन दोनों भागों में अभिसारी और अपसारी लेंस दिये गए हैं। आईए जानें। क्रिया कलाप 15.10 एक उत्तल लेंस लीजिए तथा इसे मेज पर रखे एक स्टेंड पर लगाईए। जैसा कि आपने अवदल दरपन में किया था। मेज पर एक जलती हुई मुमबत्ती को लेंस से लगभग 50 सेंटीमीटर की दूरी पर रखे जैसा कि चित्र 15.25 में किया गया है। यहां प्रिष्ट 194 पर चित्र 15.25 दिया गया है। इस चित्र को दो भागों में विभाजित किया गया है ए और बी। इस चित्र में विभिन दूरियों पर रखे बिम्ब के लिए उत्तल लेंस द्वारा बने प्रतिबिम्ब को दिया गया है। प्रिष्ट 195 बूजो कहता है कि इसका आर्थ ये है कि हम लेंस द्वारा बने प्रतिबिम्ब को बिम्ब की दिशा में जानते हैं। लेंस के दूसरी ओर रखे कागस के परदे पर मुम्बत्ती की लौ का प्रतिबिम्ब फ्राप्त करने का प्रायतन कीजिए। आपको परदे को लेंस की ओर या लेंस से दूर ले जाना होगा। जिससे कि आपको लौ का स्पष्ट यानी तीक्ष्ण प्रतिबिम्ब प्राप्त हो जाए। आपको किस प्रकार का प्रतिबिम्ब प्राप्त होता है। क्या ये वास्तविक है या आभासी। अब लेंस से मुम्बत्ती की दूरी बदल ही जैसा की चित्र 15.25 में किया गया है प्रते कवस्था में कागस के परदे को सरका कर इस पर मुम्बत्ती की लौका प्रतिबिंब प्राप्त करने का प्रयत्न कीजिए अब दल दरपन के लिए किये गए क्रियाकलाब 15.7 के अनुसार अपने प्रेक्षणों को सारणी बद्ध कीजिए क्या बिंब की किसी स्थिती के लिए आपको ऐसा प्रतिबिंब प्राप्त होता है जो सीधा तथा आवर्धित हो जैसा की चित्र 15.26 में दिया गया है क्या इस प्रतिबिंब को परदे पर प्राप्त किया जा सकता है? क्या ये वास्तविक है या आभासी? ऐसे स्थिती में ही उत्तल लेंस को आवर्धित लेंस की भादी उपियो किया जाता है इसी प्रकार अवतल लेंस द्वारा बने प्रतिबिंबों का अध्यान कीजिए। आप पाएंगे कि अवतल लेंस द्वारा बने प्रतिबिंब सदैव आभासी सीधे तथा बिंब के साइस से छोटे हैं जैसा कि चित्र 15.27 में दिया गया है। यहाँ प्रिष्ट 195 पर चित्र 15.27 दिया गया है। ये चित्र अवतल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब बताता है। इंद्र धणुष आखाश में क्षितज के पास होता है। इंद्र धनुष आखाश में अनेक रंगों के एक बड़े धनुष यानी आर्क के रूप में सामने आता है। जैसा कि चित्र 15.28 में दिया गया है। यहां प्रिष्ट 195 पर चित्र 15.28 दिया गया है. इस चित्र में इंद्र धनुष का चित्र दिया गया है. प्रिष्ट 195 पर चित्र 15.26 दिया गया है. इस चित्र में उत्ता लेंस द्वारा बना आभासी प्रतिभिंब दिया गया है. प्रिष्ट 196 आपको अनेक वर्ण मालूम होते हैं, जैसा की चित्र 15.29 में दिया गया है. यहाँ प्रिष्ट 196 पर चित्र 15.29 दिया गया है. यह चित्र सूरे के प्रकाश में रखी एक सीडी का है. पहेली आपको बताना चाहती है कि आप इंद्र धनुष को तभी पाते हैं जब आपकी पीठ सूरे की ओर हो. इन सब अनुभवों के आधार पर क्या हम यह कह सकते हैं कि सूरे का प्रकाश विभिन्न वर्णों का मिश्रुन है? आईए जाच करें. क्रिया कला 15.11utet प्रिस्म के दूसरे फलक से बाहर निकलने वाले प्रकाश का सफेध काघस की एकशीट अथवा सफेध दिवार पर गिरने दीजीए. आप क्या महसूस करते हैं? क्या आप इंड्रधनुष जैसे ही वर्ण यहां भी पाते हैं? जैसा कि चित्र 15.30 में दिया गया है यह बताता है कि सूर के प्रकाश में साथ वर्ण विद्धिमान है ऐसे प्रकाश को श्वीत प्रकाश भी कहते हैं श्वीत प्रकाश के वर्णों को पहचानने का प्रयत्न कीजिए तथा इनके नाम अपनी नोटबुक में लिखिए यहां प्रिष्ट 196 पर चित्र 15.30 दिया गया है इसमें प्रिज्म सूर के प्रकाश की एक किरन पुझ को साथ वर्णों में विभाजित कर देता है यह दिया गया है क्या हम इन साथ वर्णों को मिला कर श्वीत प्रकाश प्राप्त कर सकते हैं आईए प्रयत्न करें क्रिया कलाप 15.12 लगभग 10 cm व्यास की गत्य की एक वृत्ताकार डिस्क लीजिए इस डिस्क को साथ खंडों में बांट लीजिए जैसा की चित्र 15.3.1 भाग A में बताये गए अनुसार इन खंडों को इंद्रधनुष के साथ वर्णों से पेंट कीजिए आप इन खंडों पर विभिन वर्णों के कागज भी चिपका सकते हैं डिस्क के केंदर पर एक छोटा चिद्र बनाईए डिस्क को एक बॉल पेन के रिफिल की नोक पर धीले से लगाईए सुनिश्चित कीजिए कि डिस्क स्वतंतरता पूर्वग घूर्णन कर यानि घूम सके जैसा की चित्र 15.3.1 भाग A में दिया गया है डिस्क को दिन के प्रकाश में घुमाईए जब डिस्क तेजी से घूमती है तो वर्ण आपस में मिल जाती है तथा डिस्क श्वेट से प्रतीत होती है जैसा की चित्र 15.3.1 भाग B में दिया गया है इस डिस्क को सामानितह न्यूटन के डिस्क कहते हैं पहली कहती है इसका अर्थ ये है कि श्वेट प्रकाश में साथ वर्ण होते हैं प्रिष्ट 197 यहां प्रिष्ट 197 पर चित्र 15.3.1 भाग A और भाग B दिये गये हैं भाग A में साथ वर्णों वाली कोई डिस्क और भाग B में वही डिस्क तेजी से घुमाने पर श्वेट प्रतीत होती है दिये गये हैं पहली को एक अद्वित्य विचार आया है उसने एक वित्ताकार डिस्क की सहायता से एक छोटा सा लट्टू बनाया जिस पर इंद्रधनुष के सातों वर्णों को पेंट किया गया है जैसा की चित्र पंद्रा दशमलव तीन दो में बना गया है जब लट्टू घूर्णन करता है तो वो लगभग श्वेट दिखाई देता है जब लट्टू घूरनन करता है तो वे लगभग श्वेत मालूम होता है यहां प्रिष्ठ एक सो सत्तानवे पर चित्र पंदरा दशमलव तीन दो दिया गया है साथ वर्णों वाला लट्टू इस चित्र में घूरनन करता हुआ बताया गया है प्रमुक्षब्द अवतल लेंज अवतल दर्पन उतल लेंज उतल दर्पन प्रतिबिम्ब आवर्धक लेंज पष्च दृष्य दर्पन प्रिज्म इंद्रधनुष वास्तविक प्रतिबिम्ब पार्ष्व दर्पन गोलीय दर्पन आभासी प्रतिबिम्ब अभिसरित अभिस प्रिष्ट 198 आपने क्या सीखा? प्रकाश सरल रेखा के अनुदेश गमन करता है जो प्रतिबिम्ब परदे पर प्राप्त किया जा सके वास्तिविक प्रतिबिम्ब कहलाता है जिस प्रतिबिम्ब को परदे पर प्राप्त ना किया जा सके उसे आभासी प्रतिबिम्ब कहते हैं समतल दर्पन द्वारा बना प्रतिबिम्ब सीधा होता है ये आभासी होता है तथा बिम्ब के समान सा इसका होता है प्रतिम्ब दर्पन के पीछे उतनी ही दूरी पर बनता है जितनी की दर्पन के सामने बिम्ब की दूरी होती है अवतल दर्पन वास्तिविक तथा उल्टा प्रतिम्ब बना सकता है जब बिंब को दरपण के अत्यंत निकट रखते हैं तो प्रतिबिंब आभासी, सीधा तथा आवर्धित होता है उत्तल दरपण द्वारा बना प्रतिबिंब सीधा, आभासी तथा साइज में बिंब से छोटा होता है उत्तल लेंस वास्तिविक तथा उल्टा प्रतिबिम्ब बना सकता है जब बिम्ब लेंस के अत्यंत निकट रखा जाता है तो बनने वाला प्रतिबिम्ब आभासी, सीधा तथा आवर्धित होता है जब उत्तल लेंस को वस्तमों को आवर्धित करके जाननी के लिए उपयोग किया जाता है तो उसे आवर्धक लेंस कहते हैं अवतल लेंस सदैव सीधा, आभासी तथा साइज में बिम्ब से छोटा प्रतिबिम्ब बनाता है श्वेत प्रकाश साथ वर्णों का मिश्रण है अभ्यास एक रिक्त स्थानों की पूर्ती कीजिए कर जिस प्रतिबिम्ब को परदे पर नाप्राप्त किया जा सके वो रिक्त स्थान कहलाता है ख, यदि प्रतिबिम्ब सदैव आभासी तथा साइज में छोटा हो तो ये किसी उत्तल रिक्त स्थान द्वारा बना होगा ग, यदि प्रतिबिम्ब सदैव बिम्ब के साइज का बने तो दरपन रिक्त स्थान होगा गर जिस प्रतिबिम्ब को परदे पर प्राप्त किया जा सके वह रिक्त स्थान प्रतिबिम्ब कहलाता है च अवतल रिक्त स्थान द्वारा बनाया गया प्रतिबिम्ब परदे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता प्रिष्ट 199 99. दो. यहां दिएगे वक्तव्य सत्य हैं अत्वा असत्य. क. हम उत्तल दर्पन से आवर्धित तथा सीधा प्रतिविंब प्राप्त कर सकते हैं. ख. अवतल दर्पन से हम वास्तिविक आवर्धित तथा उल्टा प्रतिविंब प्राप्त कर सकते हैं. घ. वास्तिविक प्रतिविंब को परदे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता. च, अवतल दरपण सदय वास्तिविक प्रतिवेंब बनाता है 3. कॉलम A में दिये गए शब्दों का मिलान कॉलम B के एक अत्वा अधिक कतनों से कीजिए कॉलम A में दिये गए शब्द है क, समतल दरपण ख, उत्तल दरपण ग, उत्तल लेंस कॉलम B में दिये गए कथन है 1. आवर्धक लेंस की भाती उपियोग होता है 2. अधिक शेत्र के दृष्य का प्रतिवेंब बना सकता है 3. दंत चिकिचक दातों का आवर्धित प्रतिवेंब जाननी के लिए उपियोग करते है 4. उल्टा तथा आवर्धित प्रतिवेंब बना सकता है 5. प्रतिवेंब सीधा तथा बिंब के साइस का प्रतिवेंब बनाता है 6. सीधा तथा बिंब के साइस से छोटा प्रतिवेंब बनाता है 5. अंग्रेसी या अन्य कोई भाषा जिसका आपको ग्यान है कि वर्ण माला के उन अक्षरों का पता लगाईए जिनके सम्तल दरपण में बने प्रतिबिम्ब बिलकुल अक्षरों के सद रिश्य लगते हैं अपने परिणामों की विवेचना कीजिए 6. आभासी प्रतिबिम्ब क्या होता है? कोई ऐसी स्थिती बताईए जहां आभासी प्रतिबिम्ब बनता हो 7. उत्तल तथा अवतल लेंसों में दो अंतर लिखी 8. अवतल तथा उत्तल दरपणों का एक-एक उप्योग लिखी 9. किस प्रकार का दरपण वास्थविक प्रतिबिम्ब बना सकता है? 10. किस प्रकार का लेंस सदैव आभासी प्रतिबिम्ब बनाता है? 11. बिम्ब से बड़े साइज का आभासी प्रतिबिम्ब बनाया जा सकता है 1. अवतल लेंस द्वारा 2. अवतल दरपण द्वारा 3. उत्तल दरपण द्वारा 4. समतल दरपण द्वारा 12. डेविड अपने प्रतिबिम्ब को समतल दरपण में पा रहा था दरपन तथा उसके प्रतिबिम्ब के बीच की दूरी चार मीटर है यदि वो दरपन की ओर एक मीटर चलता है तो डेविड तथा उसके प्रतिबिम्ब के बीच की दूरी होगी एक, तीन मीटर, दो, पांच मीटर, तीन, छे मीटर, या चार, आठ मीटर, तेरह, एक कार का पश्च दृष्च दरपण समतल दरपण है, ड्राइवर अपनी कार को दो मीटर प्रती सेकेंड की चाल से बैक करते समय, पश्च दृष्च दरपण में अपनी कार के पीछे यानि पार्ग किये हुए किसी ट्रक का प्रतिबिंब जानता है ड्राइवर को ट्रक का प्रतिबिंब जिस चाल से अपनी ओर आता हुआ प्रतीत होगा वो है एक, एक मीटर प्रतिसेकंड दो, दो मीटर प्रतिसेकंड तीन, चार मीटर प्रतिसेकंड चार, आठ मीटर प्रतिसेकंड विस्तारित अधिगम, क्रिया कलाप और पर्योजना कार्य एक, दरपण से खेलिए कागस की एक पतली शीट, पॉलिथीन या काच पर स्केच पैन से अपना नाम लिखिए समतल दरपण के सामने खड़े होकर शीट पर लिखे अपने नाम को पढ़िए अब दरपण में अपने द्वारा लिखे नाम के प्रतिबिम्ब को जानिए दो, पानी में जलती मुम्बत्ती जूते का एक खाली डिबबा लीजिए, जो एक और से खुला हो इसमें एक छोटी जलती हुई मुम्बत्ती रखिए पारदर्शक काच की एक शीट लगभग 25 सेंटिमीटर गुणा 25 सेंटिमीटर इस मुम्बत्ती के सामने रखिए जैसा की पारदर्शक कांच की एक शीट लगभग 25 cm गुणा 25 cm इस मुम्बत्ती की सामने रखी जैसा की चित्र 15.33 में दिया गया है कांच की शीट के पीछे मुम्बत्ती के प्रतिबिंब की स्थिती नोट कीजिए इस्थिती पर पानी से भरा एक गिलास रखीए अपने मित्रों से कांच की शीट के आरपार मुम्बत्ती के प्रतिबिंब को समझने के लिए कहिए आपके मित्रों को ये समझकर आश्चर होगा कि मुम्बत्ती पानी में जल रही है कारण कि व्याख्या करने का प्रयत्न कीजिए यहां प्रिष्ठ 201 पर 415.33 दिया गया है इसमें पानी में जलती हुई मुम्बत्ती का ये अभ्यास बताया गया है स्वयम अपना इंद्रधनुष बनाने का प्रयत्न कीजिए इस परियोजना को आप प्रातहकाल या सायकाल कर सकते हैं सोरे की ओर अपनी पीठ करके खड़े हो जाएगी बाग में पानी देने के लिए काम आने वाला मोटा पाइप लीजिए अपने सामने पानी का एक ववारा बनाईए इस ववारे में आप इंद्रधनुष के विभिन वर्ण जान सकते हैं चार, किसी विज्ञान केंद्र, विज्ञान पार्क या गाओं के मेले में हास्स गालरी यानी हसी के गोल गपे ढूंढ़िए वहाँ पर आपको कुछ बड़े दरपन मिलेंगे इन दरपनों में आप अपना विकृत तथा हास्स कर प्रतबिम्ब पा सकते हैं यहां उप्योग किये जाने वाले दरपनों के प्रकार जानने का प्रहत्न कीजिए पांच, किसी समीपस्थ अस्पताल में जाईगी आप किसी दंत या नेत्र चिकित्सक या नाक, कान वा गले के विशेशग के चिकित्साले में भी जा सकते हैं डॉक्टर से उन दरपनों को बताने की प्रार्थना कीजिए जो कान, नाक, गला, आँख तथा दाथ को परखने के लिए उप्योग किया जाता है क्या आप इन यंत्रों में उप्योग किये जाने वाले दरपनों को पहचान सकते हैं? 6. भूमिका का खेल यानि रोल प्ले इस खेल को कुछ बच्चों का समुहूं यानि ग्रुप मिलकर खेल सकता है एक बच्चे को बिम्ब की भूमिका करने को दी जाएगी तथा दूसरा बच्चा इस बिम्ब के प्रतिबिम्ब की भूमिका करेगा बिम्ब तथा प्रतिबिम्ब एक दूसरे के प्रतिबिम्ब की भूमे का निभाएगा बिम्ब तथा प्रतिबिम्ब एक दूसरे के आमने सामने बैठेंगे बिम्ब अपने अंगों से कुछ गतियां करेगा जैसे अपना एक हाथ उठाएगा, एक कान पकड़ेगा आदी प्रतिबिम्ब की बिम्ब के आक्शन के अनुसार जिस प्रकार प्रतिबिम्ब आक्शन करता है वैसा ही आक्शन करना होगा बाकी ग्रुप प्रतिबिम्ब के आक्शनों को समझेगा यदि प्रतिबिम्ब सही आक्शन नहीं कर पाता तो वो खेल से बाहर हो जाएगी या हो जाएगा उसका स्थान दूसरा बच्चा ले लेगा और खेल आगे बढ़ता जाएगा आप अपनी नियम बना कर उसके अनुसार अंक देने की कोई विधी तै कर सकते हैं जो ग्रुप सबसे अधिक अंक प्राप्त करेगा वो विजाई घोशित किया जाएगा क्या आप जानते हैं दरपन अस्तरों की भाती भी उप्योग में लाई जा सकते हैं कहते हैं कि ग्रीक विज्ञानिक आर्केमेडीस ने लगभग 2000 वर्ष पहले ऐसा कर दिया था जब रोमनों ने ग्रीक के समुद्री तटके सायराक्यूस यानी सिसली नामक नगर पर आक्रमन किया तो आर्केमेडीस ने चित्र 15.34 में बताय अनुसार दरपनों को लगाया दरपनों को किसी भी दिशा में घुमाया जा सकता था इन्हें इस प्रकार विवस्थित किया गया कि वे सूरिके प्रकाश को रोमन सैनिकों के उपर परावर्तित कर सकते थी सूरिके प्रकाश से रोमन सैनिक चौधिया गए वे नहीं जानते थे कि क्या हो रहा है वो चक्रा गए और भाग खड़े हुए ये एक ऐसा उदाहरण है जो ये स्पष्ट करता है कि किस प्रकार सैनिक ताकत पर सूज बूज से विजय पाई जा सकती है यहाँ प्रिष्ठ 202 पर चित्र 15.34 दिया गया है ये चित्र आर्किमेडीस के दरपन का वही चित्र है इसी के साथ 18 पाठों की इस पुस्तक का पाठ 15 है शीशक प्रकाश यहां समाप्त हुआ वाचन